Good morning student, Bhartiyam Public School. आज हम करेंगे पुनरावर्ती Assignment में सर्वनाम और क्रिया। पहले हम सर्वनाम समझते हैं। सर्वनाम का अर्थ मीन्स सर्वनाम जो होता है वो ऐसे शब्द होते हैं जो किसी भी नाम के स्थान पर प्रयोग में आते हैं। जब हम किसी भी नाम के स्थान पर किसी अन्य वर्ड का, अन्य शब्द का प्रयोग करते हैं, उसको बोलते हैं सर्वनाम। परिभाषा देखते हैं इसकी। ऐसे शब्द जो नाम अथवा संज्ञा के स्थान पर प्रयोग होते हैं उसे सर्वनाम कहते हैं। मीन्स ऐसे शब्द जो किसी भी नाम के स्थान पर, किसी भी नाम को हम संज्ञा कहते हैं, लेकिन उसके स्थान पर अगर हम दूसरे शब्द को प्रयोग में लाते हैं तो उसको हम सर्वनाम कहते हैं। वो शब्द क्या होते हैं? सर्वनाम कहलाते हैं। जैसे मैं, तुम, आप, हम आदि। मैं, जब हम अपनी बात करते हैं, हम अपना नाम नहीं लेते हैं, हम अपनी बात करते हैं, तो क्या शब्द यूज प्रयोग में लाते हैं? माँ, मैं। जब हम दूसरों की बात करते हैं तो क्या प्रयोग में लाते हैं? तुम या आप। इसी तरीके से अगर हम कई लोगों की बात करते हैं तो हम प्रयोग में लाते हैं हम। इसके अलावा भी बहुत सारे ऐसे शब्द हैं जैसे वे, मेरे, उसकी, उसका। तो जो ऐसे शब्द होते हैं जो नाम के स्थान पर हम प्रयोग में लाते हैं, उन शब्द को हम बोलते हैं सर्वनाम शब्द। एक बार फिर से परिभाषा देख लेते हैं सर्वनाम की। ऐसे शब्द जो नाम अथवा संज्ञा के स्थान पर प्रयोग होते हैं उसे सर्वनाम कहते हैं। जैसे मैं, तुम, आप, हम आदि। ये ऐसे शब्द होते हैं जो संज्ञा के स्थान पर यानी नाम के स्थान पर, जगह पर प्रयोग में लाए जाते हैं। जैसे मैं, तुम, आप, हम। इसके अलावा भी और शब्द हैं जैसे वे, मेरे, तुम, उसकी। चलिए अब हम सर्वनाम शब्द से एक प्रश्न करते हैं। सर्वनाम शब्द चुनकर उस पर रेखा खींचिए। जो सर्वनाम शब्द हैं उन शब्दों पे हम रेखा लगाएँगे, रेखा खींचेंगे।
शुरू करते हैं। का है, कल हम मुंबई जाएँगे। देखिए, इस वाक्य में हमें किसी का नाम नहीं बताया गया है। उसने सिर्फ़ इतना बताया है कि कल हम मुंबई जाएँगे। तो किसके लिए बोला है? दूसरों के लिए बोला है। और क्या शब्द प्रयोग किया है? हम। तो हम हमारा क्या है? सर्वनाम शब्द। कल हम मुंबई जाएँगे। तो हम हमारा हुआ सर्वनाम शब्द। तो इसके नीचे हम रेखा लगाएँगे। ख है, वे घर कब लौटेंगे? वे घर कब लौटेंगे? तो किसके लिए बताया गया है? किसी और के लिए पूछा गया है इसमें कि वे घर कब लौटेंगे? तो क्या आएगा? वे। वे हमारा सर्वनाम शब्द हुआ। ठीक है? तो इसके नीचे हम रेखा खींचेंगे। अगला है हमारा, मैं बाज़ार जा रही हूँ। मैं बाज़ार जा रही हूँ। तो उसने देखिए अपनी बात करी है, लेकिन शब्द क्या प्रयोग किया है? मैं। मैं बाज़ार जा रही हूँ। तो अपनी बात की है उसने और क्या शब्द प्रयोग में आया? मैं। तो मैं हमारा सर्वनाम शब्द हुआ। मैं बाज़ार जा रही हूँ। तो मैं हमारा सर्वनाम शब्द है तो इसके नीचे रेखा खींचेंगे। अगला है, मेरे पापा सबके लिए उपहार लाए। मेरे पापा सबके लिए उपहार लाए। तो सर्वनाम शब्द क्या हुआ इसमें? मेरे। मेरे पापा। उसने अपनी बात करी है कि मेरे पापा लाए हैं तो मेरे हमारा हुआ सर्वनाम शब्द। इसके नीचे हम रेखा खींचेंगे। तुम आजकल क्या कर रहे हो? तुम आजकल क्या कर रहे हो? देखिए, उसने किसी का नाम नहीं लिया है। उसने सामने वाले से पूछा है कि तुम आजकल क्या कर रहे हो? तो ये हुआ हमारा सर्वनाम शब्द, तुम। तुम के नीचे हम रेखा खींचेंगे। तुम क्या कर रहे हो? तुम आजकल क्या कर रहे हो? तो तुम हमारा सर्वनाम शब्द। आगे है, कल आप कहाँ जाओगे? कल आप कहाँ जाओगे? तो क्या हुआ? आप, उसने उस सामने वाले से पूछा है कि आप, कल आप कहाँ जाओगे? तो आप हमारा हुआ सर्वनाम शब्द। सर्वनाम शब्दों पे रेखा खींची जा रही है। अगला है हमारा, उसकी सुंदरता देखकर विमल दंग रह गया। उसकी सुंदरता देखकर विमल दंग रह गया। तो उसकी हमारा क्या है? उसकी हमारा सर्वनाम शब्द है, क्योंकि किसी की नाम नहीं लिया गया है किसी का। हमने नाम की जगह पर उसकी शब्द का प्रयोग किया है। तो उसकी सुंदरता देखकर विमल दंग रह गया। तो उसकी उसकी हमारा हुआ सर्वनाम शब्द।
मीन्स ऐसे शब्द जो किसी नाम की जगह पर प्रयोग में आते हैं, उसे हम सर्वनाम शब्द कहते हैं। और सर्वनाम शब्दों पर हमने इसमें रेखा लगाई है। चलिए एक बार फिर से पढ़ते हैं। कल हम मुंबई जाएँगे। तो इसमें सर्वनाम शब्द क्या हुआ? हम। इसके नीचे हमने रेखा लगाई है। आगे है, वे घर कब लौटेंगे? तो इसमें मैं, वे हुआ हमारा सर्वनाम शब्द। वे क्या हुआ? सर्वनाम शब्द। इसके नीचे हम रेखा लगाएँगे। आगे है, मैं बाज़ार जा रही हूँ। तो इसमें मैं हमारा हुआ सर्वनाम शब्द। इसके नीचे हम क्या करेंगे? रेखा लगाएँगे। अगला है, मेरे पापा सबके लिए उपहार लाए। मेरे पापा सबके लिए उपहार लाए। तो मेरे क्या हुआ? सर्वनाम शब्द। इसके नीचे हम रेखा लगाएँगे। तुम आजकल क्या कर रहे हो? तुम आजकल क्या कर रहे हो? तो तुम हमारा हुआ सर्वनाम शब्द, क्योंकि किसी नाम के स्थान पर प्रयोग में आ रही है शब्द। आगे है, कल आप कहाँ जाओगे? कल आप कहाँ जाओगे? तो आप हमारा हुआ सर्वनाम शब्द। उसकी सुंदरता देखकर विमल दंग रह गया। तो उसकी दूसरों के लिए बात की हुई है, नाम नहीं है इसमें, तो उसकी हमारा हुआ सर्वनाम शब्द। उसकी सुंदरता देखकर विमल दंग रह गया, उसकी हुआ सर्वनाम शब्द। तो उसकी के नीचे हम रेखा लगाएँगे। अब हम करते हैं क्रिया। क्रिया, पहले हम क्रिया को समझ लेते हैं। क्रिया क्या होता है? क्रिया होता है ऐसे शब्द जो उसकी उसकी किसी भी काम को जब हम करते हैं तो उसको करने का बताते हैं। मीन्स कोई भी जब हम काम करते हैं तो उसको बताया जाता है इसमें कि हम क्या काम कर रहे हैं। जैसे हंसना, बोलना, खाना, खेलना, दौड़ना, पढ़ना, ये सारे हम काम करते हैं करते हैं तो ये क्या है? हमारी क्रियाएँ हैं। क्या है? क्रिया। ये सब काम हम कर रहे हैं तो ये हमारी क्रिया है। देखिए परिभाषा देखते हैं। जो शब्द किसी काम के किए जाने या होने का बोध कराते हैं उसे क्रिया कहते हैं। जैसे नहाना, खेलना, दौड़ना, पढ़ना आदि। मीन्स कोई भी काम हो, जब हम उस काम को करते हैं बताते हैं कि हम ये काम कर रहे हैं तो उस शब्द को हम कहते हैं क्रिया। चाहे कोई भी काम हो उसमें, नहाना, खेलना, दौड़ना, पढ़ना आदि। इनके अलावा भी बहुत सारे काम हैं, जैसे रोना, हंसना, लिखना, चलना, ये सारे काम भी हमारे क्रिया है, क्योंकि सारे काम हम करते हैं। सो, किसी भी काम का होना, होने का बोध कराते हैं जो शब्द जो शब्द हमें बताते हैं कि हम ये काम कर रहे हैं तो उसको हम बोलते हैं क्रिया। जैसे नहाना, खेलना, दौड़ना, पढ़ना आदि। परिभाषा देख लेते हैं। क्रिया, जो शब्द किसी काम के किए जाने या होने का बोध कराते हैं। जैसे बताया कि कोई भी काम हो, अगर हम कर रहे हैं तो उस काम को जो शब्द बोला जाता है, जैसे नहाने का काम कर रहे हैं तो हम कहते हैं नहाने रहे नहाना। खेलने का काम कर रहे तो खेलना। तो जो ऐसे शब्द होते हैं उसको हम क्रिया कहते हैं। जो शब्द किसी काम के किए जाने या होने का बोध कराते हैं उसे क्रिया कहते हैं। जैसे नहाना, खेलना, दौड़ना, पढ़ना आदि। इसके अलावा जैसे मैंने बताया हंसना, बोलना, चलना, घूमना, सोना, ये सारा जो काम होता है ये हमारी क्रियाएं हैं जो हम करते हैं। ठीक है, तो क्रिया, जो काम हम करते हैं उसको हम क्रिया कहते हैं, चाहे कोई भी काम हो। एक बार फिर से देख लेते हैं परिभाषा। जो शब्द किसी काम के किए जाने या होने का बोध कराते हैं उसे क्रिया कहते हैं, जैसे नहाना, खेलना, दौड़ना, पढ़ना आदि। चलिए अब अगला प्रश्न कर लेते हैं। अगला प्रश्न है हमारा, शब्दों में गिनतियां लिखें। यहाँ हमने शब्दों में गिनतियां ली हैं थर्टी वन से फिफ्टी तक, यानी कि इकतीस से पचास तक। ठीक है, अब हम इसको पढ़ेंगे शब्दों में गिनतियां, यानी कि हिंदी में हम गिनतियां पढ़ेंगे। इकतीस, इकतीस, बत्तीस, बत्तीस, तैंतीस, तैंतीस, चौंतीस, चौंतीस, पैंतीस, पैंतीस, छत्तीस, छत्तीस, सैंतीस, सैंतीस, अड़तीस, अड़तीस, उनतालीस, उनतालीस, चालीस, चालीस, इकतालीस इकतालीस, बयालीस बयालीस, तैतालीस तैतालीस, चवालीस चवालीस, पैंतालीस पैंतालीस, छियालीस छियालीस, सैंतालीस सैंतालीस, अड़तालीस अड़तालीस, उनचास उनचास, पचास पचास। देखिए, ये जो गिनतियाँ हैं, हमने अंकों में भी लिखी है और इसे शब्दों में भी लिखा है। ठीक है?